Hello and welcome students, myself Omkar Rajput and you are on the channel Doubt Counter. आज के इस वीडियो में मैं आपको चैप्टर 8 के बाद जो चैप्टर 9 है that is some applications of trigonometry ये कराने वाला हूँ। ठीक है, हमने चैप्टर 8 Trigonometry की सारी एक्सरसाइज कंप्लीट कर ली है ऑफ स्टैंडर्ड 10th की। आज हम स्टैंडर्ड 10th का एक नया चैप्टर देखेंगे that is chapter 9 some applications of trigonometry. अब इस चैप्टर में है क्या, आपने जो Trigonometry चैप्टर 8 में पढ़ा है उसी का एप्लीकेशन है। ठीक है, जो आपने एक्सरसाइज 8.1 और 8.2 पढ़ी है। जैसे कि आपने एक्सरसाइज 8.1 ने 8.1 में 6 Trigonometry फंक्शंस पढ़े हैं और उनके ट्रायंगल बेस्ड फॉर्मूला पढ़े हैं, और 8.2 में आपने उनके ही फिक्स्ड एंगल पे कुछ वैल्यूज देखी हैं। सो, इस चैप्टर में उन्हीं का एप्लीकेशन है, मतलब एक्सरसाइज 8.1 और 8.2 का ही एप्लीकेशन है। अगर आपने वीडियो नहीं देखा तो मैं उस वीडियो की लिंक इस आई बटन पर शेयर कर दूंगा, सबसे पहले वो वीडियो देखिएगा। ठीक है, सो इस चैप्टर में क्या है, एप्लीकेशंस है। चैप्टर बहुत ही ईजी है और बहुत ही छोटा है। अगर आप एक ही एक्सरसाइज है टोटल, और टोटल 16 वर्ड प्रॉब्लम्स है, सिर्फ 16 वर्ड प्रॉब्लम, चैप्टर खत्म। लेकिन वो 16 वर्ड प्रॉब्लम कुछ ऐसे हैं कि अगर आप वो वर्ड प्रॉब्लम का फिगर बना सको, अगर वो वर्ड प्रॉब्लम का अगर आप फिगर बना सको तो आपको बिल्कुल अच्छी तरीके से वो सम हो जाएगा। लेकिन अगर वर्ड प्रॉब्लम से फिगर नहीं बना सो वो डिफिकल्ट होने वाला है। ठीक है, सो आपका मेन मोटो क्या होगा कि वर्ड प्रॉब्लम है उसको पहले प्रैक्टिकल एप्लीकेशन में डालो, प्रैक्टिकल सोचो और उसके बाद उसका डायग्राम बनाओ। जैसा डायग्राम बन गया आपका 90% केसेस में आंसर आ जाएगा और बहुत ही ईजी है। ठीक है, so without wasting our time let get started. अब सबसे पहला फटाफट आप लोग आप लोग पेन पेपर निकाल लो, टेक्स्ट बुक निकाल लो एनसीईआरटी की, और chapter 9 some application of trigonometry निकाल लो, और एक्सरसाइज 16 सॉरी एक्सरसाइज 9 ओपन करके बैठो क्योंकि उसमें एक ही एक्सरसाइज है। सबसे पहला सवाल आप देखो, सबसे पहला सवाल क्वेश्चन कुछ ऐसा है, क्वेश्चन है a circus artist is climbing a 20 metre long rope. ठीक है, एक सर्कस आर्टिस्ट है जो क्या कर रहा है, एक रोप पे चढ़ रहा है। अभी आपने रोप देखी होगी तो वो ऐसे स्लांट रोप होती है, सीधी टेढ़ी, उसमें वो चढ़ रहा है which is 20 metre long rope, वो 20 मीटर लंबी रोप है, which is tightly stretched and tied from the top of a vertical pole to the ground. और वो जो क्या है, जो रोप है किससे टाइटली स्ट्रेच्ड है, जो बिल्कुल स्ट्रेच्ड है एक वर्टिकल पोल से खड़ी, वर्टिकल पोल से उसको बांधा हुआ है और टाइटली स्ट्रेच किया हुआ है एक वर्टिकल पोल से। Find the height of the pole आपको निकालनी है। If the angle made by the pole with the ground level, pole ने जो ग्राउंड लेवल पे एंगल बनाया हुआ है इज 30 डिग्री। ठीक है, तो देख सकते हो आप ये रोप ऐसी लगी है और ये टाइटली स्ट्रेच्ड है विद अ पोल। ये आपकी क्या है, रोप है, ये आपकी रोप है, ये आपका पोल है। ठीक है, ये आपका राइट एंगल ट्रायंगल बन गया। ठीक है, अगर मैं इसका नाम दे दूं तो ये ए हो गया, ये बी हो गया और ये सी हो गया। अब आप देखो क्या लिखा है, a circus artist climbing a 20 metre long rope. So ये जो रोप है वो 20 मीटर की है, पहली बात, दिस इज फाइनल।
आगे बढ़ेंगे, which is tightly stretched from the top of vertical pole से tightly stretched, find the height of the pole. आपको इसकी हाइट निकालने की है। If the angle made by the rope, angle rope जो बनाया है विद द ग्राउंड लेवल, मतलब दिस एंगल, ये एंगल आपको दिया हुआ है 30 डिग्री और आपको इसकी हाइट निकालनी है। देख लो, बिल्कुल इजी क्वेश्चन, ठीक है। क्या क्या दिया है आपको? आपको ये अगर आप एक ट्राइंगल देखो तो इसकी एक हाइपोटेनस साइड दी हुई है, एक एंगल दिया हुआ है और आपको ये वाली हाइट पूछिए। सो फॉर इंस्टेंस आप इसको सपोज करके रख सकते हो, that is height of the pole is h. थोड़ा स्टेटमेंट्स लिखने पड़ेंगे कि let h be the height of the pole, ठीक है। मैं इस क्वेश्चन में तो लिख रहा हूं लेकिन आने वाले क्वेश्चंस में नहीं लिखूंगा, मैं डायरेक्ट सॉल्व करूंगा, ठीक है, जिससे हमारा टाइम बच जाएगा। सो अभी मैं लिख दे रहा हूं कि व्हाट इज ये ए बी क्या है कि वो एच है। Let h be the height of pole, ये पोल की हाइट है first of all. And AC क्या है, is the length of a rope, AC is the length of rope जो आपको 20 मीटर दी हुई है, ठीक है। अब आपको ये सोचना है, आपको ये सोचना है कि आपको एक एंगल पता है, पहली बात इस एंगल की ये जो साइड है जो आपको फाइंड करनी है, ये आप देख सकते हो दैट इज अपोजिट, ये एडजेसेंट है और ये हाइपो है। सो, अब आपको ये सोचना है कि कौन सा ऐसा ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है, बस आपको ये सोचना है। एक्सरसाइज 8.1 आपने पढ़ा होगा तो आराम से हो जाएगा। आपको ये सोचना है कि कौन से ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन में, कौन से ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन में अपोजिट आ जाएगा जो हमको फाइंड करना है और हाइपो आ जाएगा जो हमको पता है। हम एडजेसेंट पे जाएंगे नहीं क्योंकि वो हमको फाइंड ही नहीं करना है, पहली बात, ठीक है। हमको क्या फाइंड करना है, हमको ये फाइंड करना है ए बी हाइट। तो ऐसा ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन सोचो जिसमें हाइट ये अपोजिट साइड भी आ जाए और हाइपो भी आ जाए। तो आप बोलेंगे सबसे पहला trigonometric function that is sine theta, अपना थीटा 30 है तो मैं करूंगा साइन 30। फॉर्मूला आपको पता है, क्या फॉर्मूला, अपोजिट अपॉन हाइपो। मैं यहां लिख देता हूं अभी फिलहाल के लिए अपोजिट अपॉन हाइपो। अब आपका अपोजिट ए बी है और हाइपो ए सी है, ए बी है और ए सी है। अब कुछ नहीं करना, जस्ट वैल्यूज पुट ऑन करनी है। Sine 30 according to exercise 8.2 आपने ट्रिग्नोमेट्रिक टेबल पढ़ा होगा। सो साइन 30 आपको पता है it is 1/2। Sine 30 आपने वैल्यू 1/2 लगा दी। आप ए बी को देखो, ए बी एच है जो आपको फाइंड करना है और ए सी आपका लेंथ ऑफ रोप है जो आपको 20 मीटर दिया हुआ है, ठीक है। अगर मैं इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करूंगा सो 20 into one that is 20 equals to 2 into h that is 2h, और एच की जो वैल्यू आएगी 2 नीचे that is 20 by 2 equals to 10 metre. आपका आंसर खत्म, यही आंसर है that is h equals to 10 metre. सारे क्वेश्चन में यही करना है आपको। एक बार डायग्राम बन जाए फिर क्या फाइंड करना है, क्या दिया हुआ है, उसके हिसाब से आपको कोई ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन सोचना है, फॉर्मूला लगाना है, आंसर लेके आना है। सारे क्वेश्चंस ऐसे के ऐसे हैं। चलिए दूसरा सवाल आपके नजरों के सामने ये रहा। सेकंड क्वेश्चन देखिए, चलो फटाफट। क्वेश्चन कुछ ऐसा है, A tree breaks due to a storm and the broken part bends so that the top of the tree touches the ground making an angle 30 degree with it. क्या बोल रहा है, एक ट्री है जो ब्रेक हो गया due to storm and the broken part bend so that the top, एक ट्री है जो ब्रेक हो गया और बीच में से कहीं से ब्रेक हुआ, पता नहीं कहां से ब्रेक हुआ, ब्रेक हुआ है। ब्रेक होने के बाद जो ब्रोकन पार्ट है वो ऐसा बेंड हुआ कि टॉप, जो ट्री का टॉप था वो पूरा ग्राउंड को टच कर दिया, ठीक है, और एंगल बना दिया that is 30 degree. Find the distance between the foot of the tree to the point where the top touches the ground. क्या डिफाइन करना है आपको, वो डिस्टेंस फाइंड करना है जो टॉप ने ग्राउंड को टच किया है और जो ट्री का फुट है उसका डिस्टेंस निकालना है आपको। Sorry sorry where the top touches the ground is 8 metre, वो दिया हुआ 8 metre. Find the height of the tree, आपको ट्री की हाइट फाइंड करनी है। फर्स्ट ऑफ ऑल अगर आप देखो, सो इफ आई टेक, ये आपका हाइट ऑफ अ ट्री है, ठीक है, पहली इनिशियली। अब हुआ क्या, आंधी आई, स्टॉर्म आया और उसने क्या किया, कहीं से इस ट्री को ब्रेक कर दिया। फॉर इंस्टेंस यहां से तोड़ दिया, इसको मैं लिख देता हूं सी पॉइंट, ठीक है, और ये जो टॉप पार्ट है ट्री का वो नीचे गिर गया। अब ये पार्ट नीचे गिर गया, ये ऐसे करके ऐसे गिर जाएगा यहाँ पे, ठीक है। सो मैं ये पूरा पार्ट इसको नीचे बना देता हूँ, ये हो गया, ये इसको मैं ए डैश दे देता हूँ जिससे ये पता चलेगा कि ये इसी का पार्ट है, ठीक है। सो ये आपका ए डैश हो गया है। अब आपको क्या बोला है, it makes an angle touches the ground making an angle 30 degree. ये बात है कि ये 30 डिग्री आपको दिया हुआ है। Moving ahead the distance between the foot of the tree, foot of the tree ये रहा, where the top touches the ground, ये टॉप टचेस द ग्राउंड, ये आपको डिस्टेंस दिया हुआ है दैट इज 8 मीटर, ठीक है। अब आपको फाइंड करना है height of the tree, height of the tree initial तोड़ने के बाद total height of the tree that is this, A B आपको फाइंड करना है, ठीक है। मैं फुल स्टोरी नहीं लिखने वाला, आप कहानी आपको लिखना है, मैंने एक में बता दिया क्या करना है। A B, let H be the height of the tree, ठीक है। A is the top point of the tree and B is the foot of the tree. The top point is touched to the ground making an angle 30 degree. This you have to write. The distance between the foot of the tree and the top is 8 meter और height we have taken that is, uh, AB, that is H, ठीक है। इतनी कहानी आपको लिखनी पड़ेगी, ठीक है, कहानी लिखनी पड़ेगी, मार्क्स चाहिए, कहानी लिखनी पड़ेगी। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं डायरेक्ट स्टार्ट करता हूं। अब आपको क्या करना है, आपको ये 30 डिग्री पता है, पहली चीज आपको ये पता है बीसी, अगर बीसी फाइंड करते, चलो अगर बीसी हम फाइंड करेंगे, कैसे फाइंड करेंगे, तो 30 डिग्री पता है आपको, ये इतना डिस्टेंस पता है और ये पता करना है, ठीक है। पहली चीज इस डिग्री के लिए, ये एंगल के लिए ये आपका हो गया एडजेसेंट, ये आपका हो गया अपोजिट, फर्स्ट ऑफ ऑल, ठीक है। सो आपको एडजेसेंट पता है, आपको अपोजिट फाइंड करना है। सोचो कौन से ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन में एडजेसेंट और अपोजिट आ जाता है, that is third trigonometric function, that is tan theta. Theta आपको पता है, थीटा क्या है, टेन थर्टी।
फॉर्मूला आपको पता है O A, opposite upon adjacent, जो अपोजिट आपका BC, I am writing BC direct लिख देता हूं, बीसी अपॉन एडजेसेंट जो आपका है ए डैश बी, ठीक है। दोनों की वैल्यू पुट ऑन करेंगे। टेन थर्टी, टेन थर्टी आपको पता होना चाहिए, that is one by root three होता है। बीसी, दिस इज बीसी, वो हमको फाइंड करना है तो उसको सब्जेक्ट बनाएंगे। ए डैश बी आपका एट मीटर है, एट मीटर, ठीक है। क्रॉस मल्टीप्लाई अगर किया जाए so eight into one eight equals to B C into root three. B C निकालना होगा तो रूट थ्री नीचे आ जाएगा, तो ये हो जाएगा एट अपॉन रूट थ्री। तो ये बी सी मिल गया अपने को। अभी बी सी रहने तो आप बोलोगे सर ये ये अपने को एलिमिनेट करना पड़ेगा, root three into root three करना पड़ेगा, अभी के लिए नहीं कर रहा हूँ, थोड़ी देर बात करूंगा। अब आपको निकालना है एसी, बीसी तो पता चल गया, एसी निकाल लेंगे, टोटल ऐड कर देंगे तो हमको एसी मिल जाएगा। पर अगर आप एसी देखो वो ए डैश सी ही है, अगर आप एसी देखोगे क्योंकि ये पूरा गिरा है यहाँ पे, तो ए डैश सी और एसी सेम ही है। तो एक काम करते हैं ए डैश सी निकाल लेंगे, ए डैश सी और एसी सेम है। अब आप ए डैश सी देखो क्या है, वो हाइपो है, ठीक है। अब आपको ये सोचना कि कौन से ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन में आपको एट मीटर पता है, दैट इज एडजेसेंट पता है, आपको हाइपो पता करना है, तो कौन से ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन में एडजेसेंट और हाइपो आता है, आप बोलोगे कॉस। सो ये रहा आपका कॉस थर्टी, ठीक है। Formula adjacent that is A dash B and hypo that is A C, ठीक है। वैल्यू लगाएंगे कॉस थर्टी, अगर आपको पता है रूट थ्री बाई टू होता है, A dash B that is eight, A C आपको फाइंड करना है, sorry A dash C, correct. Hmm, cross multiply करोगे A dash C into root three equals to eight two ज़ा सिक्सटीन, क्रॉस मल्टीप्लाई एट टू ज़ा सिक्सटीन, सो ए डैश सी आपका क्या आ जाएगा sixteen upon root three. So आपको ए डैश सी मिल गया, आपको पता है ए सी और ए सी और ए डैश सी सेम है, तो मैं डायरेक्ट लिखता हूँ that is A B, that is height of tree, वो क्या है, सो वो एट बाई रूट थ्री का एडिशन है प्लस सिक्सटीन बाई रूट थ्री का एडिशन है, आप देख सकते हो। आपको बी सी मिल गया, ए सी मिल गया, ए बी क्या है, addition of this and this, root three root three LCM, दोनों जगह रूट थ्री है, so eight plus sixteen, eight plus sixteen twenty four. अब हम रूट को हटाएंगे, so root three root three into root three, ठीक है। अब यही कैंसिल करता हूँ, root three into root three, three होता है, थ्री एट ज़ा twenty four, so the answer is eight root three metre, ठीक है। आप चाहो तो रूट थ्री के वैल्यू वन पॉइंट सेवन थ्री भी पुट ऑन कर सकते हो, वो भी वैल्यू निकाल सकते हो, आप एट रूट थ्री भी लिख सकते हो, ठीक है। तो ये सेकंड नंबर हो। चलिए स्टार्ट करते हैं sum number third. Sum number third आपकी नजर के सामने ये रहा। क्वेश्चन कुछ ऐसा है, देखो फटाफट। Question is a contractor plans to install two slides for the children to play in a park. अब आपको पता है स्लाइड्स हिंदी में उसको लपसणी कहते हैं, हिंदी में गुजराती में पता नहीं कहीं बोलते हैं लपसणी कहते हैं, ठीक है। सो वो कॉन्ट्रैक्टर प्लान करता है कि हम एक लपसणी बनाएंगे पार्क में खेलने के लिए। For the children below the age of 5 years, जो 5 साल से छोटे हैं, वो प्रीफर करता है एक स्लाइड लेंगे जिसकी top is at a height of 1.5 metre, top 1.5 metre होगा ग्राउंड से और वो इंक्लाइन होगा 30 डिग्री टू द ग्राउंड। अब इसको देखते हैं, एक स्लाइड बना रहा है, स्लाइड आपको पता है इस तरीके से होती है, ठीक है। सो ये आपकी स्लाइड है, ये हाइट आपको दिया हुआ है कि जो हाइट है वो होनी चाहिए 1.5 मीटर टू द ग्राउंड और जो आपकी स्लाइड है वो होनी चाहिए 30 डिग्री विद द ग्राउंड। तो ये मैं इसको नाम दे देता हूँ ए बी सी। एक स्लाइड ये है। Now whereas for elder childrens, बड़े चिल्ड्रंस, बड़े लोगों के लिए, बड़े बच्चों के लिए, सी वांट्स टू हैव एक बड़ी स्लाइड लेनी है उसको जो 3 मीटर लॉन्ग है, जिसकी हाइट कितनी है 3 मीटर है। इसको मैं पी क्यू ले लेता हूँ, इसकी हाइट है 3 मीटर, ठीक है, which is inclined at 60 degree, जो क्या है 60 डिग्री इंक्लाइंड है, इधर आर ले लेता हूँ, ठीक है। What should be the length of the slide in each case? आपको क्या करना है, लेंथ ऑफ अ स्लाइड निकालनी है। अब लेंथ ऑफ अ स्लाइड कहाँ पे है, स्लाइड कौन सी है, यही स्लाइड है ना, सो यही लेंथ निकालनी है। इधर मैं इसको एल वन नाम दे देता हूँ, इधर मैं इसको एल टू नाम दे देता हूँ, ठीक है। कहानी आपको लिखने की, आप लिख सकते हो A B is the height, is the height of, is the height in which this slide is attached. So ये ए बी हाइट हो गई, ए सी आपका क्या हो जाएगा, लेंथ ऑफ स्लाइड है, यहाँ पे पी आर आपकी लेंथ ऑफ स्लाइड है, यहाँ पे पी क्यू आपका हाइट बन जाएगा, ठीक है। आपको ये निकालना है। अब आप ये ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन देखो, इस ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन के लिए ये जो जानते हो दैट इज अपोजिट, ये हाइपो, इसकी जरूरत ही नहीं है दोनों केस में, इसकी, इसकी कोई जरूरत नहीं है। अब खाली आप आपको ये ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन देखना है कि कौन से ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन में अपोजिट आ जाता है, हाइपो आ जाता है, अपोजिट आपको पता है, हाइपो आपको पता चल जाएगा, ठीक है। अब आप बोलोगे sine theta that is sine 30, formula opposite मतलब A B upon hypo that is A C, sine 30 that is one by two, A B आपका 1.5, ए सी आपको फाइंड करना है, क्रॉस मल्टीप्लाई किया जाए ए सी इंटू वन, ए सी को अगर मैं एल वन लिखूँ तो L one into one that is L one into one point five into two that becomes your 3 metre. ये तुम्हारा आंसर हो गया पहले का। इसी तरीके से इसको भी कर सकते हैं आप, वापस वही लगाओगे क्योंकि अपोजिट पता है, हाइपो पता है, तो आप क्या करोगे sine 60 opposite that means P Q, hypo that means P R, sine 60 आप क्या होता है root three by two, P Q आपको 3 पता है और पी आर हमने एल टू लिया तो यहाँ पे एल टू की वैल्यू डाल देंगे, ठीक है। क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे root three into L two equals to three two ज़ा सिक्स, या तो फिर एक काम करते हैं इसको 3 रहने देते हैं, थ्री इंटू टू लिख देते हैं। अब एल टू फाइंड करना है, क्या करोगे three into two divide by root three, root three नहीं आना चाहिए, root three into root three into root three, अब आपको पता है root three root three three होता है, सो थ्री कैंसिल, सो आपका एल टू आ जाएगा टू रूट थ्री मीटर। अब आप चाहो तो रूट थ्री की वैल्यू वन पॉइंट सेवन थ्री लिख कर मल्टीप्लाई कर कर 2 से आप आंसर ला सकते हो। चलिए फोर्थ क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन आपकी नजर के सामने ये रहा, क्वेश्चन 4, देखिए क्या लिखा है, The angle of elevation of the top of a tower from a point on the ground. Angle of elevation, elevation का मतलब होता है ऊपर देखना, जैसे हम ऊपर देखते हैं ऐसे, that is called angle of elevation. आप डिप्रेशन नीचे देखते हो, that is called depression. याद रखना एलिवेशन मतलब ऊपर देखना ऐसे, डिप्रेशन मतलब नीचे देखना ऐसे, ठीक है। So angle of elevation of the top of a tower, एक टावर है तो लेट अस ड्रॉ टावर, ये टावर है, ठीक है, यहाँ पे नाम दे देते हैं ए बी, ए टावर है। एंगल ऑफ एलिवेशन ऊपर से देख रहे हैं, ये बात तो फाइनल के ग्राउंड से देखेंगे, यहाँ से देख रहे हैं एंगल ऑफ एलिवेशन, ये आपका एंगल ऑफ एलिवेशन है, इसको सी पॉइंट दे देते हैं। From a point on the ground which is 30 metre away from the foot of the tower, ये जो पॉइंट है वो foot, foot of the tower, tower के फुट से ये पॉइंट 30 मीटर अवे है, मतलब ये 30 मीटर की दूरी पर है, ठीक है। क्या लिखा है देखो, द एंगल ऑफ एलिवेशन ऊपर देखना, टावर को कहां से, on the point on the ground, जो पॉइंट वो क्या है 30 मीटर दूर है फुट ऑफ द टावर से, तो 30 मीटर दूर हो गया वो पॉइंट। अब आपको पूछा find the height of the tower, very simple question, आपको पूछा हाइट ऑफ द टावर, ये आपकी हाइट है। वापस स्टोरी आपको लिखनी पड़ेगी कि let H be the height of the tower, the point on the ground is point P, sorry अब एंगल मेड तो लिखा ही नहीं अपन ने, क्वेश्चन वापस रीड करना पड़ेगा, एंगल कितना बन रहा है वो नहीं पता। सो एंगल आपको लिखा हुआ है that is 30 degree, so angle made is 30 degree, तो आपको एंगल पता चल चुका है, एंगल अपना 30 डिग्री बन रहा है, ठीक है। अब क्या करना है आपको, एच निकालना है, स्टोरी लिखो। अब मैं डायरेक्ट करता हूँ, आपको ये ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन पता है, आपको ऐसा ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन ढूंढना है जिसमें ये अपोजिट, आपको पता है इस एंगल का ये अपोजिट है, ये एडजेसेंट है, तो आपको ऐसा ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन सोचना है जिसमें अपोजिट आ जाता है और एडजेसेंट आ जाता है। सो आपके पास टेन है, सो आपने लगाया टेन थीटा, थीटा आपका 30, टेन थर्टी, फॉर्मूला क्या होता है, A B, A B upon B C, adjacent होता है that is B C, tan thirty आपको पता होना चाहिए, that is one by root three. A B आपका होता है एच, बी सी आपको दिया हुआ है 30, cross multiply 30 into one that is 30, H into root three, H निकालना है, रूट थ्री नीचे लेके आएंगे, रूट थ्री नहीं होना चाहिए, so root three upon root three, root three root three three ten जा, so H value is ten root three metre. So आप टेन रूट थ्री लिख सकते हो, आप रूट थ्री को मतलब वैल्यू वन पॉइंट सेवन थ्री लिख कर भी आंसर ला सकते हो। चलिए फिफ्थ क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। पांचवा क्वेश्चन आपके नजर के सामने ये रहा। Look at the fifth question. Question is a kite is flying at a height of 60 metre above the ground. ठीक है, एक काइट है, एक पतंग है जो फ्लाई कर रही है at a height of 60 metre ground से अबव। ठीक है, फॉर एग्जांपल अगर मैं कंसिडर कर लूं ये ग्राउंड है, ये ग्राउंड है, काइट यहाँ पे कहीं फ्लाई कर रही है, ये आपका काइट का पॉइंट है, ये ए जो पॉइंट है वहां पे काइट फ्लाई कर रही है और वो 60 मीटर अबव है, ग्राउंड के 60 मीटर अबव ग्राउंड के है। इसको मैं बी पॉइंट दे देता हूँ, इसको मैं सी पॉइंट दे देता हूँ। आगे बढ़ता हूँ, the string attached to the kite is temporarily tied to a ground. जो स्ट्रिंग अटैच्ड है, यहां से ये स्ट्रिंग अटैच्ड होगी, वो टेम्पररीली हमने ग्राउंड से कनेक्ट कर दी है। The inclination of the string with the ground is 60 degree. जो इंक्लिनेशन है स्ट्रिंग का ग्राउंड के साथ, ये आपको 60 डिग्री दे दिया है।
आपको पूछा find the length of the string, आपको length of the string find करनी है। पहली चीज यही लेंथ ऑफ द स्ट्रिंग है जिसको मैं बोलता हूँ वी विल टेक एल। उसके बाद आपको पूछा assuming that there is no slack, okay so आपको लेंथ ही निकालने की है, that is this length. So आपको फिर से स्टोरी जैसा कुछ लिखना पड़ेगा कि A B is the height of the kite on which this kite is flying, ठीक है, B C is the ground while A C is the length of the kite, uh, length of the string. So you suppose let A C is the length of the string, that is L. हम L सपोज करेंगे। अब इस एंगल के लिए ये वाली जो साइड है वो अपोजिट साइड है, ये वाली साइड एडजेसेंट साइड है और ये वाली साइड हाइपो की साइड है, ठीक है। सो अगर आप ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन सोचो जहां पे अपोजिट भी आ जाएगा, हाइपो भी आ जाएगा, जिसमें आपको एक गिवन चीज है और एक फाइंड करनी है, सो आप बोलोगे साइन का फॉर्मूला लगा दो। So sine 60, sine theta, sine 60 formula होता है अपोजिट अपॉन हाइपो। अपोजिट है आपका ए बी और हाइपो है आपका ए सी। अब साइन 60 की वैल्यू आपको पता होनी चाहिए जो होती है root three by two equals to A B आपका होता है 60 मीटर का, ये दिया हुआ है 60 मीटर, और ए सी आपको फाइंड करना है, उसके जगह पे मैंने ले लिया है एल। सो अगर मैं इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करूंगा, so root three into L equals to sixty into two. So अगर एल निकालना है मेरे को तो sixty into two divide by root three, root three root three से मल्टीप्लीकेशन डिवीजन करेंगे, root three into root three three, three twenty जा, और ये आंसर आ जाएगा एल का twenty into two that is forty root three metre. अब आप चाहो तो रूट थ्री की जगह पे वन पॉइंट सेवन थ्री वैल्यू लगाकर भी आंसर निकाल सकते हो। सिक्स क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। सिक्स क्वेश्चन आपकी नजर के सामने ये रहा। चलो सिक्स क्वेश्चन रीड कर लो सबसे पहले आप। A 1.5 metre tall boy is standing at some distance from a 30 metre tall building, ठीक है। एक 1.5 मीटर लंबा लड़का है, 1.5 मीटर लंबा लड़का है, वो कुछ डिस्टेंस पे खड़ा है from a 30 metre tall building, ठीक है। सो ये उसकी थ-, ये 30 मीटर टॉल बिल्डिंग है और जैसे आपके जानते हो यही ग्राउंड होगा और यहीं पे कहीं ये लड़का भी खड़ा है, ये 1.5 मीटर का लड़का है। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ ए बी, ए बी आपका लड़का है और सी डी आपकी बिल्डिंग है, ठीक है। ए बी आपका लड़का है और सी डी आपकी बिल्डिंग है और वो कुछ मीटर पे खड़ा है और जो हाइट है मीटर की 30 मीटर टॉल बिल्डिंग है, 30 मीटर टॉल बिल्डिंग है ये। उसके बाद the angle of elevation from his eyes to the top of a building increases from 30 to 60 as he walks towards the building, ठीक है। तो वो जो स्टूडेंट है या फिर जो भी लड़का है, सॉरी, वो क्या कर रहा था, एंगल ऑफ एलिवेशन जो है वो इंक्रीज हो जा रहा है फ्रॉम 30 टू 60। आई से यहाँ पे देख रहा है, पहले देख रहा था सो 30 आ रहा था, सो मैं एक और लाइन बना देता हूँ यहाँ पे, ये एंगल 30 डिग्री था अब वो बॉय थोड़ा आगे गया टुवर्ड्स द बिल्डिंग है, यहाँ पे लिखा हुआ है टुवर्ड्स द बिल्डिंग। सो अब सब सपोज करते हैं यहाँ पे आ गया वो ए बी बॉय है, वो भी डेढ़ मीटर का ही है। अब जो एंगल बन गया है दैट इज योर 60 डिग्री, ठीक है, बिल्डिंग की तरफ गया है। Find the distance he walked towards the building. आपको क्या फाइंड करना है कि कितना डिस्टेंस उसने ट्रैवल किया है टुवर्ड्स द बिल्डिंग। ये डिस्टेंस आप देख सकते हो, ये डिस्टेंस आपको निकालना है। फॉर इंस्टेंस मैं इसको ए बी ना लिख करके मैं इसको एक्स वाई दे देता हूँ, ठीक है, जिससे हमको थोड़ा डिफ्रेंशिएशन रहेगा। लेकिन आप याद रखना ए बी और एक्स वाई वो बॉय है तो ये भी डेढ़ मीटर का होगा, तो ये भी डेढ़ मीटर का ही होगा, ठीक है। अब आपको क्या निकालना है, आपको ये बी वाई निकालना है, ठीक है। सो आप क्या करो, पहले स्टोरी लिखनी है कि let C D is the height of the building which is 30 metre, A B is the height of a boy which is 1.5 meter, the angle made previously was 30 degree, as he walks towards the building the angle made is 60 degree, ठीक है। तो ये पूरी कहानी लिख दिया। अब आपको निकालना है बी वाई, ठीक है। आप बी वाई को सपोज कर सकते हो, लेट बी वाई इज, अपने सपोज कर लेते एम सपोज कर लेते, यू कैन सपोज एनीथिंग, हम बी वाई को एम सपोज करके आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब ऐसे टाइप के सम में, ऐसे टाइप के सम में सोचना नहीं है, क्या सोचना मैं बताता हूं। आपको दो एंगल दिए होंगे, जब भी क्वेश्चन में दो एंगल आए आपको एक ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन दोनों बार में लगा देना है। टेन का ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन दोनों बार में लगा देना है, मतलब आपको एक बार टेन थर्टी लगा देना है, एक बार टेन सिक्सटी लगा देना है। और किससे लगाना है, जिससे राइट एंगल बनता हो। जैसे 30 डिग्री में को लगाना है तो मैं किससे लगाऊंगा, सी ये वाले पॉइंट से, इस वाले पॉइंट को भी हम नाम दे देते हैं, इसको नाम दे देते ई, ठीक है। आप टेन थर्टी लगाओगे, कहां पे लगाओगे, सी ई ए में, समझे मेरी बात। आपको जब भी 2 डिग्री दिया होगा आप सोचोगे नहीं कि साइन लगाना है कॉस लगाना है, आप क्या लगा दोगे, आप टेन लगा दोगे। कैसे लगाओगे, वो एंगल और 90 डिग्री। सो आप देख सकते हो सी ई ए जो है ट्रायंगल है, मैं ट्रायंगल नहीं लिखा, मैं सब एक्सप्लेन कर रहा हूँ। सी ई ए जो ट्रायंगल है इसमें मैं टेन का फॉर्मूला लगा देता हूँ, जो लगेगा टेन थर्टी। ये लगाया टेन थर्टी, फॉर्मूला आपको पता है that is opposite upon adjacent. अब टेन थर्टी का अपोजिट आपका सी ई है upon adjacent, C E, adjacent is A E, आप देख सकते हो ए ई है। अब इसमें से आपकी जो भी वैल्यू पता आप लिख दो। टेन थर्टी आप पता कर सकते हो बेस्ड ऑन द टेबल जो है वन बाई रूट थ्री, ठीक है। अब आप सीई देखो, क्या आप सीई पता कर सकते हो? देखो हाँ, कैसे, जितना ए बी है उतना एक्स वाई है और उतना ही ई डी होगा, मैं बोल सकता हूं, ठीक है। ए बी एक्स वाई और ई डी सेम रहेगा। सो अगर मैं 30 टोटल है, टोटल 30 है, सी डी अपना टोटल 30 है, 30 में से अगर मैं 1.5 माइनस कर दूं तो मुझे सी ई मिल जाएगा, सही है कि नहीं? अगर पूरे 30 में से मैं 1.5 को माइनस कर दूं तो चलो माइनस करते हैं, 1.5 को माइनस करोगे तो आंसर आ जाएगा 28.5, ठीक है। 28.5, 30 माइनस 1.5 दैट इज 28.5, ठीक है। अब आगे बढ़ता हूं, तो आप सी की जगह पे क्या लगा दोगे, 28.5 अपॉन ए ई। ए ई आपको नहीं पता उसको सब्जेक्ट रहने दो, और यहाँ से हम क्या निकाल लेते, ए ई निकाल लेते। ए ई क्रॉस मल्टीप्लाई किया, सो ए ई वन ज़ा A E, that is A E, and 28.5 into root three metre, ये आपका ए ई की वैल्यू आ गई। उसी तरीके से जैसे मैंने बोला, जैसे टेन थर्टी लगाया, दूसरा एंगल है, हम वापस 60 में टेन सिक्सटी लगा देंगे और राइट एंगल के साथ, तो सी ई एक्स, सी ई एक्स में हम टेन सिक्सटी लगाएंगे। सो ये लगाया टेन सिक्सटी, सी ई एक्स में टेन सिक्सटी, फॉर्मूला आपको पता है, अपोजिट अपॉन एडजेसेंट, अपोजिट आपका सी ई, एडजेसेंट इस केस में हो गया एक्स ई, टेन सिक्सटी की वैल्यू टेन थर्टी का जैसे वन बाई रूट थ्री होता है तो उसका उल्टा करेंगे, that is root three. C E आपको वैल्यू पता है 28.5 और एक्स ई आप फाइंड कर लोगे, ठीक है। एक्स ई को सब्जेक्ट बनाऊंगा मैथ्स यूज करके और रूट थ्री यहाँ पे आ जाएगा। सो एक्स ई की जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी 28.5 डिवाइड बाय रूट थ्री मीटर, ठीक है। अब आप देखो आपको बी वाई निकालना है, बी वाई निकालूं या ए एक्स निकालूं एक ही बात है, क्योंकि एक रेक्टेंगल ही फॉर्म हो रहा है, ठीक है। अब अगर आप देखो ए एक्स वाई बी एक रेक्टेंगल है क्योंकि ये बॉय है ये बॉय है, सीधी सी बात है। सो अगर आपको बी वाई निकालना है तो आप ए एक्स निकाल सकते हो, दोनों एक ही होगा। अब गौर से देखो, आपको ए ई पता चल चुका है, आपको एक्स ई पता चल चुका है। सो क्या मैं ए ई में से एक्स ई को सब्ट्रैक्ट कर दूंगा, सो मुझे ए एक्स मिल जाएगा जो बी वाई है और जो हमारा आंसर है। तो मैं डायरेक्ट लिखता हूं, मैं डायरेक्ट एम फाइंड कर देता हूं। एम कैसे मैं फाइंड कर सकता हूं, मैं डायरेक्ट लिख रहा हूं कि ए ई में से टोटल, टोटल आपका ए ई में से एक्स ई माइनस करना है, दैट इज एम की वैल्यू आपको मिल जाएगी। अब ए ई आपका क्या है 28.5 रूट थ्री माइनस एक्स ई आपका क्या है 28.5 अपॉन रूट थ्री, ठीक है। अब चाहते तो आप यहाँ पे भी रूट थ्री रूट थ्री लेके एलसीएम के साथ सॉल्व करते, पर मैंने नहीं किया, यहाँ पे सॉल्व करते। इसका हम लेंगे एलसीएम वन, वन और रूट थ्री का एलसीएम आपका आता है रूट थ्री, इधर रूट थ्री नहीं है, मल्टीप्लाई करेंगे into root three into root three, root three into root three हो जाता है थ्री। अब थ्री को 28.5 से मल्टीप्लाई करते हैं, सो टू एक काम करते हैं, इधर मल्टीप्लाई कर देंगे, two eight five into three, three five ज़ा फिफ्टीन, एट थ्री ज़ा twenty four, five, sorry eight three ज़ा twenty four, five two three to ज़ा six eight, that is eighty five point five, three five ज़ा फिफ्टीन, वन थ्री ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फाइव, टू थ्री टू ज़ा सिक्स, टू ज़ा एट, ओके एट्टी फाइव पॉइंट फाइव आंसर आएगा यहाँ पे। माइनस यहाँ पे तो रूट थ्री है, सो सीधा 28.5। Now you need to subtract eighty five point five में से 28.5 को सब्ट्रैक्ट कर देते हो, इधर ही कर देते हैं, सब्ट्रैक्ट जीरो, फिफ्टीन सेवन सेवन फाइव, सो आपका आंसर आ जाएगा 57, ठीक है, 57 अपॉन रूट थ्री। अब आपको रूट थ्री नहीं चाहिए तो root three into root three कर देंगे, root three into root three, आप देख सकते हो root three into root three seven, root three into root three, ये कटता भी है, थ्री वन ज़ा थ्री, टू कैरी, थ्री नाइन ज़ा twenty seven, so the answer is nineteen root three metre, this is our answer.
चलो सम नंबर सेवन स्टार्ट करते हैं। सम नंबर सेवन आपकी नजर के सामने ये रहा, आप सेवन नंबर रीड कर सकते हो। देखो सम नंबर सेवन कैसा है। From a point on the ground, okay, ground में से कोई एक पॉइंट पे the angle of elevation of the bottom and the top of a transmission tower fixed at the top of a 20 metre high building are 45 and 60 respectively. ठीक है, क्वेश्चन सुना वापस मैं क्या बोल रहा हूं। From a point on the ground, ground में एक पॉइंट, कोई एक पॉइंट से, जैसे ये ग्राउंड है, यहीं से आप देख रहे हो एक ग्राउंड पे, the angle of elevation, sorry sorry हाँ, the angle of elevation of the bottom and the top of a transmission tower, आप ऑन द ग्राउंड में से एक पॉइंट पे से आप देख रहे हो, एलिवेशन देख रहे हो बॉटम का और आप एलिवेशन देख रहे हो टॉप का, किसका, ट्रांसमिशन टावर का, जो कहां पर है, to the top of a building, वो बिल्डिंग पे लगा हुआ है, बिल्डिंग पे है वो, ठीक है, fixed at the top of a building, 20 metre high building है, एंगल हो रहा है 45 and 60 respectively, find the height of a tower. मतलब ये बात तो फाइनल है कि जो टावर है वो बिल्डिंग के ऊपर है। सो हमें काम करते, हम ये बिल्डिंग मान के चलते कि ये बिल्डिंग है, इसके ऊपर एक टावर है, ठीक है, बड़ा बन गया, काम करते छोटा कर देते, ये आपकी बिल्डिंग है और ये आपका टावर है। इधर नाम देना हो तो ए बी सी हमने नाम दे दिया, ए बी आपका टावर हो गया है और बी सी आपकी बिल्डिंग है, बिल्डिंग के ऊपर आपका टावर है, ठीक है। From a point on the ground, ground से एक पॉइंट, अब ये यहाँ पे कोई पॉइंट से, the angle of elevation of the, the angle of elevation of the bottom, bottom of a tower, आपका टावर का बॉटम ये रहा और टॉप ऑफ अ टावर का ये रहा, ठीक है। ये angle increases from 45, are 45 and 60, so ये 45 डिग्री का है और ये 60 डिग्री का है, ठीक है। Find the height of the tower, हाँ ओके, और ये भी लिखा हुआ है 20 मीटर हाई बिल्डिंग है, सो ये बिल्डिंग है that is 20 metre high building, आपको ये हाइट ही निकालना है, ठीक है। फिर वापस स्टोरी लिखेंगे कि let A B is the height of a tower, B C is the height of a building, the point on the ground is point, let us take this point as D, ठीक है। So the angle of elevation at the bottom of the tower is 45 and the top of a tower is 60 degree. We have to find the height of a tower. Let us consider the height of a tower is h. For instance हम कंसिडर कर लेते हैं हाइट ऑफ अ टावर क्या है, एच होता है। अब हम सॉल्व करेंगे, जैसा मैंने अभी थोड़ी देर पहले बोला, अगर दो एंगल आते हैं तो आप क्या करोगे, आप कोई भी Trigonometry फंक्शन नहीं यूज करोगे, आप सीधे का सीधा टेन यूज करोगे। क्या यूज करोगे, टेन नाइनटी डिग्री के साथ। फॉर एग्जाम्पल अगर आप 45 में देखते हो, फॉर, फॉर एग्जाम्पल 45 में देखते हो तो 45 में आपको एक ट्रायंगल दिख रहा होगा, ये वाला ट्रायंगल दिख रहा है बी सी डी वाला, यहाँ पे आपने टेन फोर्टी फाइव लगा देते, ये लगाया हमने tan forty five, formula opposite upon adjacent, opposite आपका बी सी, एडजेसेंट आपका सी डी, ठीक है। सो अब टेन फोर्टी फाइव आपको वैल्यू पता होगी, that is 1। BC, BC आपको पता है दैट इज 20, और CD आपको नहीं पता और वही फाइंड कर देंगे। तो CD क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे, CD one CD equals to 20 metre. So आपको CD की वैल्यू आ गई दैट इज 20 मीटर, ठीक है। CD की वैल्यू आ गई, ये CD की वैल्यू आ गई। अब इन द सेम वे आप 60 डिग्री को देखो, वो एक बड़ा ट्रायंगल दिख रहा होगा आपको जो लगेगा ए सी डी में। सो यहाँ पे टेन सिक्सटी लगा दो, ये लगाया हमने टेन सिक्सटी बड़े वाले ट्राइंगल में। फॉर्मूला अपोजिट, इसका अपोजिट टोटल हो गया ए सी और एडजेसेंट हो गया आपका सी डी, जो वैल्यू पता है डाल देंगे। टेन सिक्सटी, टेन सिक्सटी आपको अगर पता है तो रूट थ्री होता है, ठीक है, tan thirty one by root tan sixty root three. अब ए सी, अगर आप ए सी देखो तो क्या मैं ऐसा बोल सकता हूँ A C is the addition of A B and B C, so मैं इसको एच प्लस ट्वेंटी लिख सकता हूं, ठीक है। और सी डी आपको पता चल चुका है दैट इज 20। अब हम सिंपल मैथ्स इस्तेमाल करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे और आंसर ला देंगे। सो क्रॉस मल्टीप्लाई किया ट्वेंटी इंटू रूट थ्री, ये हो गया आपका twenty root three equals to H plus twenty into one that is H plus twenty. आपको एच निकालना है, एच को सब्जेक्ट बनाया जाए और वो ट्वेंटी को वहां भेजा जाए। सो ये हो जाएगा twenty root three minus twenty, common अगर मैं ट्वेंटी निकालूं तो रूट थ्री माइनस वन, ये मीटर आपका आंसर। चाहो तो आप रूट थ्री के जगह पे वन पॉइंट सेवन थ्री करके माइनस वन करके इंटू ट्वेंटी करके आप एच की परफेक्ट वैल्यू भी फाइंड कर सकते हो, ये भी चलेगी। एट क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। एट क्वेश्चन आपके नजर के सामने ये रहा। एट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन है a statue 1.6 metre tall stands on the top of a pedestal, ठीक है। एक पेडिस्टल के ऊपर एक स्टैचू है जो 1.6 मीटर का है, वो पेडिस्टल के ऊपर खड़ा है। सो मैं मान लेता हूं ये आपका पेडिस्टल है, इस पे एक स्टैचू खड़ा है जो 1.6 मीटर का है, इसको मैं ए बी सी नाम दे देता हूं। तो जो आपका ए बी है वो 1.6 मीटर का है, ठीक है, पहली चीज। आगे बढ़ता हूं, from a point on the ground the angle of elevation of the top of a statue, point on the ground. एक काम करते हैं, ये थोड़ा फिगर बहुत ही ज्यादा ही छोटा बन चुका है, बड़ा फिगर बनाते हैं। ये पेडेस्ट्रियल है, ये आपका स्टैचू है। सो ए बी सी ये है 1.6 metre from a point on the ground, ये है आपका point on the ground. The angle of elevation of the top of a statue, ये रहा आपका स्टैचू का टॉप जो आपको दे रहा है 60 degree. And from the same point, and from the same point the angle of elevation of the top of a pedestal, pedestal का टॉप ये रहा, आप उसको बॉटम ऑफ स्टैचू भी बोल सकते थे। सो ये जो एंगल है ये आपको दिया हुआ है 45। क्वेश्चन आपको पूछ रहा है find the height of the pedestal. आपको क्या पूछ रहा है, हाइट ऑफ द पेडिस्टियल। आपको पता है पेडिस्टियल ये रहा, इसको मैं फॉर इंस्टेंस एच लेके चलता हूं, ठीक है। ये सेवंथ क्वेश्चन का उल्टा, अगर आपने सेवंथ क्वेश्चन देखा होता तो ये दिया था, ये फाइंड करना था, सेम क्वेश्चन। अब ये दिया है और ये फाइंड करना, ठीक है। कॉन्सेप्ट रिमेन सेम, जैसे मैंने बताया, अभी मैंने दो सम बताए। जब भी दो डिग्री आएंगे हम क्या करेंगे, हम कोई भी ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन नहीं लगाएंगे, हम सीधा टेन लगाएंगे 90 डिग्री के साथ। अगर आप सोचते हो कि मैं 45 के साथ टेन लगाता हूं, तो 45 के साथ आप देख रहे होगे, इधर नाम दे देता हूं डी, डी पॉइंट नाम दे देता हूं। सो बी सी डी मैं आप सीधा ट्राइंगल में टेन फॉर्मूला लगा दो, टेन फोर्टी फाइव ये लगाया हमने, tan forty five equals to opposite upon adjacent formula आपको पता होगा, B C upon C D, tan forty five आपको वैल्यू भी पता है, दैट इज वन, ठीक है। और फिर बात करते हैं बी सी, बी सी की वैल्यू आपको एच दी हुई है और सी डी आपको पता नहीं है तो सी डी को सी डी रहने दो। तो यहाँ से ये पता चलेगा सी डी को क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो सी डी की वैल्यू आ जाएगी एच मीटर, इसको ध्यान में रखेंगे। आगे बढ़ते हैं, दूसरा ट्रायंगल पकड़ते हैं और उसमें 60 वाला लगाते हैं। तो 60 वाला देखोगे तो बड़ा ट्रायंगल आएगा, ए सी डी लगा दो वापस tan sixty, formula opposite upon adjacent formula, opposite is A C, adjacent is C D, tan sixty, tan sixty याद हो तो रूट थ्री होता है, so tan sixty is root three A C. A C की वैल्यू अगर आप देखो, क्या मैं ऐसा बोल सकता हूँ, A C is the addition of A B plus B C, जो मैं वन पॉइंट सिक्स प्लस एच या एच प्लस वन पॉइंट सिक्स भी लगा सकता हूँ। और सी डी हमने फाइंड कर लिया है, दैट इज एच. अब using simple mathematics cross multiply करेंगे और एच की वैल्यू फाइंड कर देंगे। तो क्रॉस जैसा मल्टीप्लाई करेंगे root three into h that is root three h, और सामने h plus one point six into one, तो ये हो जाएगा एच प्लस वन पॉइंट सिक्स। अब आपको अगर एच निकालना हो तो यहाँ पे एक एच ले सकते हो, root three h minus h equals to one point six. आप कॉमन निकाल लो यहाँ से एच, एच कॉमन निकलेगा, so root three minus one equals to one point six. So maths use करके एच फाइंड करना है, पूरा root three minus one divide हो जाएगा, नीचे टर्म नहीं होना चाहिए, सो हमने कॉन्जुगेट ले लिया, root three plus one, root three plus one, यहाँ पे हो जाएगा one point six into root three plus one. अगर आप इसको सॉल्व करो, root three minus one, root three plus one, that is a minus b, a plus b, formula a square minus b square. So a square root three का square three minus b square one का स्क्वायर वन, सो ये कुछ ऐसा दिखेगा one point six into root three plus one upon three minus one that is two. So one point six और टू कट जाएगा और जीरो पॉइंट एट आ जाएगा, तो आपका आंसर आ जाएगा zero point eight root three plus one metre. आप चाहो तो रूट थ्री की वैल्यू भी पुट ऑन कर सकते हो और एक सही वैल्यू, अच्छी वैल्यू, सही तो नहीं बोलूंगा, ये भी सही वैल्यू है, अच्छी वैल्यू आप ला सकते हो, ये भी आंसर करेक्ट है, ठीक है। तो हमने एट क्वेश्चन कर लिए एक्सरसाइज नाइन के, हमने पहले एट क्वेश्चंस कर लिए। नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट एट क्वेश्चंस देखेंगे। आशा करता हूं आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक करो, लाइक करने में कोई टैक्स नहीं लगता, पर आपके लाइक से हमारा विश्वास बढ़ता है, हमको ऐसा लगता है कि हम कुछ अच्छा काम कर रहे हैं। वीडियो पसंद आया तो अपने दोस्तों को शेयर कीजिए। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और उसके बाजू में जो BELL ICON का बटन है उसको भी दबा दीजिए। तब तक के लिए stay home, stay safe, take care.